अनकेड़ेमी, लेट्स क्राकिट अगर पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन जरूर प्रेस करें जिससे हमारी लेटिस्ट नोटिफिकिसन आपको तुरंट मिलती जाएं चलिए तो आपका ज़्यादा वक्त ना लेते हुए हम सुरू करते हैं अपना पहला कोश्चन और हमारा पहला कोश्चन है आज का संयप्त अरब अमीरात ने विदेशी पेशेवरों के लिए गोल्डन वीजा को जारी करने की घोशणा है जिसकी अविदी कितने वर्ष होगी आपके आपसंस हैं आपसंन ए पंदरा वर्ष आपसंन भी बीच वर्ष आपसंसी दस वर्ष और आपसंडी शोला वर्ष तो आप सबको बता दें कि यूए इने विदेशी पेशेवरों के लिए गोल्डन वीजा की जारी करने की घोशणा है जिसकी अबदी की कैपिटल अबुदवी है यहां के राष्टपती खलीफा बिन जायद अलनाहयान है और प्रिधान मंतरी मुहम्मद बिन राशिद अलमक्तून है और यहां का सबसे बड़ा नगर दुबाई है चलते हैं हम अपने अगले कॉस्चन पर और हमारा अगला कॉस्चन है यूनेस्को के दौरा 2022 के लिए किस सहर को बर्ल बुक कैपिटल के रूब में नामांकित किया गया है और आपके आपसंज हैं आपसंज ए ओशाका जापान आपसंज बी जकार्ता इंडोनेशिया आपसंज सी मनीला फ्लीपेंस और आपसंजी गौाडल हारा मेक्शिको तो आप लोगों को बता दें कि यूनेस्को ने 2022 के लिए गौाडल हारा मेक्शिको को बर्ल बुक आफ कैपिटल के लिए नामांकित किया है और आप लोगों को यूनेस्को से 1946 में बना था इसके बर्तमान अद्यक्श आंद्रे अजोले जी हैं और इसका मुख्याला पैरिश फ्रांच में हैं अभी बर्तमान में यूनेस्को के सदश्च देशों की शंख्या 193 है और बर्तमान में भारत के कुल 38 स्थल यूनेस्को की बिश्व विरासत इस्थल सूची में सामिल किये गए हैं और आप लोगों को यह भी बता दें कि 2020 के लिए कैपिटल बर्लबुक कैपिटल के रूब में कौाला लंपुर मलेशिया को चुना गया है चलिए दोस्तों तो चलते हैं अपने अगले कॉस्चन पर और हमारा अगला कॉस्चन है हाली में किस देश के राष्टपती जैरी रॉलिंग्स का 73 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है और आपके उप्संस हैं उप्संस A चिली उप्सं B घाना उप्संस C बोलीबिया और उप्सं D शाउथ अफ्रीका तो आप लोगों को बता दें कि हाल ही में घाना के राष्टपती जैरी रॉलिंग्स का 73 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है चलिए तो आप लोगों को घाना से संबनित कुछ और जानकारी बता दें जैसे कि घाना की कैपिटल अक्रा है और यहां के राष्टपती जान अता मिल्स है और यहां के उप्राष्टपती जान द्रामानी महामा है और यहां के संसद के अद्यक्ष ज्वैस बॉमफोर्ड अदो है और यहां के मुखनियादीस जॉरजीना थियोरोडा बुड है तो आप लोगों को दुबारह ये जानकारी बता देते हैं कि यहां के रश्ट पती जोन अता मिल्स है, यहां के उपर रष्ट पती जोन द्रामानी महामा है, यहां के संसत के अध्यक्ष जियस बॉंफोर्ड अधो है और यहां के मुख नियादीस जोर्जीना थिऔरोडा बु आप्से की है तो आपके ऑपसंस हैं A दिसंबर 2020 B ऑपसं B जनवरी 2021 ऑपसं C अप्रेल 2021 और ऑपसं D मर्च 2021 तो चलिए दोस्तों आप लोगों बता दें कि IRCTC ने भारत दर्शन आत्रा जनवरी 2021 से शुरू करने की घोशना की है और आप लोगों को IRCTC से सम्मंदित थोड़ी जानकारी देदें कि IRCTC भारतीय रेल की सहायक कमपनी है और इसका हैड़कौाटर दिल्ली में है और बरतमान में रेलवे बूर्ड के चेर्मेन B के यादाओ जी हैं चलिए दोस्तो तो चलते हैं हम अपने अगले कॉस्चन पर और हमारा अगला कॉस्चन है हाली में भारत ने QRSAM सिस्टम का सफलता पूरवक परिक्षण किस राजजिके तट पर किया है और आप लोगों के आपसन है आपसन A के रल आपसन B तमिलनाडू आपसन C आंदर प्रदेश और आपसन D ओड़ी शा तो आप लोगों को बता दें कि हाली में जो QRSAM मतलब Quake Reaction Surface to Air System एक मिशायल है इसका परिक्षण भारत शरकार दोरा ओड़ीशा के तटपर किया गया है और चलिए तो आप लोगों को ओड़ीशा से संबंदित कुछ जानकारी बता देते हैं जैसे कि ओड़ीशा की राजधानी गुवनेश्श्वर है यहां के मुख्यमंतरी नवीन पतनायक हैं यहां के राजजपाल गणेशी लाल जी हैं और इसकी आधुनिक ओड़ीशा की इस्तापना को एक अपरेल 1936 में हुई थी और यहां की सबसे उची चोटी देवमाली जिसकी उचाई 1672 मीटर है और चलिए तो दोस्तों हम अपने बाकी के आपसंस भी देख लेते हैं कि बाकी के आपसंस में क्या खाश है तो हम बात करते हैं सबसे पहले केरल की और केरल की राजधानी तरूव अनंत पुर्म है यहां के सीम यानि मुख्यमंधरी पिनाराई बिजेयन है यहां के राज्यपल पी 77 शवम है और यहा केरल में विधान सबाश सीट है एक सो चालीatti है लोक शवाश सीट है बीस है और र अगले उप्सन पर और अगला उप्सन है तमिल नाडू को भी देख लेते हैं कि यहां की राजधानी चेन नहीं है यहां के मुख्यमंत्री के पलानी शौमी है और यहां के राजजपाल बनवारी लाल प्रोहित हैं और अगर तमिल नाडू में बिधान परीशत की बिवस्ता देखी जाए तो यहां पर बिधान शवा सीटें 235 हैं यहां की लोकशवा सीटें 49 हैं और यहां की राजपाली से चलिए दोस्तों आपको एक और आप्सन वचता है और बो है अंदर प्रदेश तो अंदर प्रदेश के बारे में भी बता दें कि आंदर प्रदेश की 253 को ही ती यहां पर दूई सद्निये विवस्ता है जिसमें बिधान परीशत की सीटें 58 हैं और बिधान सभा की सीटें 176 हैं और यहां पर लोकशवा सीटें 25 और राजवा सीटें 11 हैं और यहां के मुख्यमंतरी स्री जगन मोहन रेड़ी हैं और यहां के राजपाल बिश् हरी चंदन है तो दोस्तों देखिए आप आपको हम इस तरह से ज्यान देते हैं कि आप लोगों कहीं जाना नहीं पड़े और किस बात की है फिकर जब साथ है इस्टडी कर और अगर वीडियो पसंद आ रही है तो किरपया लाइक करें और वीडियो को जादा है जादा सेयर करे तो चलते हम अपने अगले कॉस्चन पर और हमारा अगला कॉस्चन है हाली में चंद्रावती देवी का निधन हुआ है 22 छित्र से शम्मंदित थी आपके आपसंस है राजनीती आपसं बी कलाकार आपसं सी शंगी तग और आपसं डी खेल तो आप लोगों को बता दें कि हाल जिन चंद्रावती देवी का निधन हुआ है उनका शम्मंद राजनीती से था और इनके बारे में बता दें चंद्रावती देवी जी के बारे में तो चंद्रावती देवी हर्याना की पहली महिला शांसत थी और यह पुदू चेरी की उपराजिपाल भी रह चुकी है हर्या हर्याना के बारे में और जानकारी आपको बता दें कि हर्याना की राजधानी चन्डीगाड़ है जिसका और हर्याना का गठन एक नॉबंबर उनीस्सोचपपन को हुआ था यहां के मुख्यमंतरी स्री मनुहललाल-KAddder जी हैं और यहां के राजजपाल सत्यदेवनाराएन आर रहे हैं हर्याणा के बारे में और बताते हुए आपको बिद्धान्शवाशीटें यहां की 90 हैं लोगसवाशीटें 10 हैं और राजसवाशीटें 5 हैं और आपको latest information भी हर्याना से दे दें तो हर्याना ने हाल ही में enemy index में top किया है तो चलिए दोस्तों तो हम चलते हैं अपने अंगले question पर और उम्मीद करते हैं यहां तक आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही होगी और हाँ आज आप लोग वीडियो अंत तक जरूर देखें क्योंकि अंत में आप लोगों को एक challenging question रखा गया है जिसका answer आप लोगों comment box में देना है चलिए तो चलते हैं अंगले question पर और हमारा अंगला question है कितने एशिया प्रांत देशों ने दुनिया के सबसे बड़े समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं प्रशन को दुबारा पढ़ेंगे कितने एशिया प्रसांत देशों ने दुनिया के सबसे बड़े समझोते पर हस्ताक चर किये हैं और आपके options हैं option A 12 option B 15 option C 18 option Ind to D20 तो दोस्तों आप लोगों को बता देए कि हाली में ASEAS pathता देशों ने दुनिया का जो सबसे बड़ा सम्झो आ होगा है आशियान का उसमे जानकारी हत्यांज मुप्ष्र कीये हयं तो आशियान का मुख्याल है जकारता इंडोनेशिया में है और इसकी इस्तापना आठ अगस्त उनीस सो सड़ सट को थाइलेंड की राजदानी बैंकोक में हुई थी तो दोस्तों यहां आप लोग कभी कनफ्यूज ना हों कि इस्तापना बैंकोक में हुई थी और इसका मुख्याला जकारता में है यह याद रखें और आशियान के बरतमान अद्यक्ष ली शुन लूंग है और यहां के महासचिव लिम जैक होई है और आशियान के सेक्रेटरी जनरल है वो थाइलेंड से हैं और उनका नाम है सूरीन पिट्शवान और यह इसका 37 वा शिखर्शम मेलन था जिसमें 15 देशों ने सस्ताक्षर किये हैं तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं अगले कॉस्चन पर और हमारा अगला कॉस्चन है इंटरनेशनल चिल्डरन पीस प्राइज 2020 किसने जीता है और आपके आपसंस हैं आपसंस ए शादत रह्मान आपसंस बी ओम पिरकास गुजर आपसंसी ग्रेटा थनवर्ग और आपसंडी नजरीन तो दोस्तों आप लोगों को बता दें कि हाल ही में इंटरनेशनल चिल्डरन पीस प्राइज 2020 सादत रह्मान ने जीता है जो कि बंगलादेश से संबन देते हैं और आप लोगों को अंतराश्टिये बाल सांती प्रुसकार इंटरनेशनल चिल्डरन पीस प्राइज के बारे में और बता दें कि भारत से इंटरनेशनल पीज चिल्डरन पीज प्राइज 2020 के लिए 24 बच्चे नामंकित किये गए थे और आपसन्स के बारे में बता दें तो सादत रह्मान 17 बर्चिये हैं जो बांगला देश के निवाशी हैं दूसरा आपसन आता है ओम प्रकास गुजर तो ओम प्रकास गुजर ने इंटरनेशनल चिल्डरन पीस प्राइज 2006 में भारत के लिए जीता था उन्हें यह प्रुसकार मिला था अपना तीसरा आपसन बनता है ग्रेटा धनवर्ग तो ग्रेटा धनवर्ग स्वीडन की हैं और यह पिछले बर्स ही इन्हें प्रुसकार दिया गया था और आपका आखरी ओपसन है नजरीन तो नजरीन के बारे में बता दें कि यह 15 शालकी हैं मंबई के गोवांडी से तालुक रखती हैं और इन्हें इस साल नामांकित किया गया था लेकिन इन्हें यह प्रुसकार नही इसके ओपसन्स क्या हैं और ओपसन्स हैं ओपसन ए केरल ओपसन बी गुजरात ओपसन सी जारखंड और ओपसन डी महराष्ट तो दोस्तों आप लोगों बता दें कि हाली में जिस राज्य ने शन्ना सहींता पर प्रस्ताव पारित किया है और बहराज्य है जारखंड तो को एक अलग धरम में के तौर पर सामिल करने का प्रयास किया गया है और जारखंड के बारे में और जानकारी दे दें तो जारखंड की कैपिटल राची है यहां के मुख्य मंतरी हैमंत सौरेंजी हैं और राजजपाल द्रोपदी मुर्मूजी हैं यहां की बिधान सवा सीट हैं 82 हैं 82 हैं 82 हैं लोकसवा सीट हैं 14 और राज्यसवा सीट हैं 6 हैं और जहारकंड का इस्तापना 15 नवंबर 2000 को हुई थी तो अपना फिर से आपसंस को देखते हैं क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं और अपना पहला उपसंस बनता है केरल तो केरल से लगवक महत्तुपून सारी जानकारी हैं पहले ही आपको बता चुके हैं वीडियो में लेकिन एक और बता देते हैं कि केरल का राज्योश्चा ओडम है चलिए तो दोस्तों हम देखते हैं अपना अंगला उपसं और अंगला उपसं है गुजरात तो गुजरात के बारे में बताते हैं कि गुजरात की राजधानी गांधी नगर हैं यहां के मुख्यमंत्री बिजैरूपानी जी हैं और राजजपाल आचार देबरत जी हैं गुजरात में एक शदनिये विवस्ता है और यहाँ पर बिधान सवा सीट हैं, एक सो बियाशी हैं, लुक सवा सीट हैं, छबीस हैं, और राश्च सवा सीट हैं, ग्यारा हैं, गुजरात का राश्किये नरत्य, गर्बा नरत्य हैं, और गुजरात में एक महत्पून राश्टिय उद्यान, की गुजरात राज्जी की भारत के हिसाब से सबसे लंबी तटिये शीमा है अब चलिए दोस्तों देखते हैं हम अपना आखरी आपसन और हमारा आखरी आपसन है महाराष्ट तो महाराष्ट के बारे में बता दें आपको कि महाराष्ट की कैपिटल यानी राजधानी अखरी मंतली अजीत पवार हैं और यहांँ के राजवपाल भगधर शेंकोशी आरीजी हैं बगधर शेंकोशी आरीजी बर्तमान में गुवा के राजवपाल का भी अतीरिक्ट पथा भार शमाल रहे हैं और आप लोगों को बतादें की महाराष्ट में 237 दौई सद नीये ये कमाई 1960 को हुई थी तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं आज के अगले कॉस्चन पर और आपका अगला कॉस्चन है अंतर राष्टी ये शहिशुनुता दिवस कब मनाते हैं और आपके आपसंस हैं आपसंन ए चउदा नॉंमबर आपसंन बी पंदरा न मॉमबर आपसं C 12 नॉमबर और आपसंस डी 17 नॉमबर तो आप लोगों को बता दें कि अंतर राष्टी ये शहिशुनुता दिवस हाली में 16 नॉवंबर को मनाया गया और आपको बागी आपसंस भी बता देते हैं तो सबसे पहले देखते हैं 14 नवंबर, तो 14 नवंबर को भारत में राष्टिये तोर पर बाल दिवस मनाया गया, जबकि विश्व इस्तर पर विश्व मदुमे दिवस मनाया गया, दूसरा उप्सन 15 नवंबर, तो 15 नवंबर को कोई खास डेट नहीं है, इंटरनेशनल वेस हैं, तो तीसरा उप्सन 16 है, तो 16 को शहिशुनता दिवस तो मनाया ही गया, साथ में राष्टिये प्रेश दिवस भी मनाया गया, और हमारा आखरी उप्सन बचता है 17 नवंबर, तो 17 नवंबर को राष्टिये मिर्गी दिवस मनाया जाएगा, चलिए दोस्तों तो आप लो ली बेंक के खातों को किस तारीक तक आधार कार्ड के से जोडने का निर्देश दिया गया है, और आपके ऑप्सन सें, ऑप्सन ए, एक जनवरी 2021, ऑप्सन बी, एक फरवरी 2021, ऑप्सन सी, 31 मार्च 2021, और ऑप्सन डी, एक अपरेल 2021, दोस्तों इस प्रिशन को दोबारा देते हैं और इसका आंसर आप लोगों को याद रखना है कि कमेंट बॉक्स में जरूर ही देना है, तो आज का हमारा चैलेंजिंग कोस्टन है, वो है, बित्त मंतराले के द्वारा सभी बेंक खातों को किस तारीक तक आधार कार्ड से जोडने का निर्देश दिया गया है, और आपके आपसंज हैं, आपसंज ए, एक जनवरी 2021, आपसंज बी, एक फरवरी 2021, आपसंज सी, 31 मर्च 2021, और आपसंज डी, एक अप्रेल 2021, तो दोस्तों आप लोगों को एक महत्तपून सूचना देनी थी और सूचना है कि स्टड़ी कर परिवार अब अनकैडमी चैनल का पार्टनर हैं, तो आप लोग अनकैडमी पर जाएं, और आपको जहां अनकैडमी पर मिलेंगे, फ्री लाइब क्लासिस, फ्री डेमो क्लासिस, फ्री लाइब टेस्ट, और इस सब के साथ फ्री प्लस क्लासिस भी, फ्लस क्लासिस में थोड़ा सा फ्री लाइब क्लासिस से ए तगबग 2 अक्टूबर से सुरू होकर अन्त नवंबर तक उनकी स्टार्टिंग डेट है और इनमें आपको विभिन परिक्षाओं से संबंदित विभिन कोर्सिस करवाए जाएंगे और आप अगर इनमें से कोई भी बैच जोईन करना चाहते हैं और हमारा कूपन कोड यूज करते हैं तो आपको मिलेगा फ्लेट 10% ऑफ डिसकांट तो आपको कोड भी बता दें कि हमारा कोड है राजा नमबर बन और अगर हमारा कोड उपयोग करेंगे आप तो आपको मिलेगा 10% का डिसकांट चलिए दोस्तों तो हमारी वीडियो यहीं समापत होती है धन्यबाद ज सेर जरूर करें और अपने दोस्तों को